Hello guys, welcome back to my channel ThinkCode and today's LeetCode challenge is insert interval. तो इस क्वेश्चन में क्या करना है, बेसिकली तुम्हें एक इंटरवल्स एरे दे रखा है, इंटरवल्स का एरे दे रखा है और एक इंटरवल में क्या होगा, स्टार्टिंग पॉइंट होगा और एंड पॉइंट होगा, ठीक है, स्टार्टिंग पॉइंट होगा और एंड पॉइंट होगा, ऐसा एरे दे रखा है। और ये एरे किसके अकॉर्डिंग सॉर्टेड है, स्टार्टिंग पॉइंट के अकॉर्डिंग सॉर्टेड दे रखा है, ठीक है, सॉर्टेड दे रखा है। तो हमको क्या करना है, हमको बेसिकली ये न्यू इंटरवल जो है ये इसको इंसर्ट करना है, है ना। तो जैसे इसमें क्या है, वन और थ्री है और सिक्स और नाइन है, तो टू और फाइव को कहाँ इंसर्ट करोगे, तो टू और फाइव को अगर इंसर्ट करोगे तो ये हो जाएगा, इसमें टू तो पहले से ही है, टू से लेकर थ्री पहले से ही है, तो ये क्या हो जाएगा, वन से लेकर फाइव हो जाएगा और सिक्स से लेकर नाइन हो जाएगा, ठीक है। तो यही करना है। तो जैसे इस इसमें क्या करा इन्होंने कि वन से लेकर टू है, फिर थ्री से लेकर फाइव है, फिर सिक्स से लेकर सेवन है, और हमको फोर से लेकर एट इंसर्ट करना है, तो फोर से लेकर एट का इधर कहीं होगा, तो थ्री से लेकर एट मतलब सारा हो जाएगा, तो ये भी गया, और एट से लेकर टेन तो मतलब ये पूरा थ्री से लेकर टेन हो जाएगा, ठीक है। तो हम रिटर्न कर देंगे थ्री से लेकर टेन और फिर ट्वेल्व से लेकर सिक्सटीन। तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, तो देखो सिंपल है, हमने क्या करा, हमने एक ये इंटरवल्स दे रखे, ठीक है, हमने हमको ये न्यू इंटरवल इंसर्ट करना है, तो हमने क्या करा, ये सेट, एक सेट बना लिया, ठीक है, set of pair int comma int set, इसमें ये सारे जो है इंसर्ट कर दिए, ठीक है। फिर इसके बाद ये भी इंसर्ट कर दिया। तो इस सेट में क्या होता है ना, खुद ही ऑर्डर्ड ऑर्डर्ड में इंसर्ट होता है, ठीक है। किसके अकॉर्डिंग, फर्स्ट अगर ये पेयर है तो इसके फर्स्ट एलिमेंट के अकॉर्डिंग ये खुद ही इसको ऑर्डर्ड फॉर्म में इंसर्ट करेगा। तो अगर हमने इस इन सबको इंसर्ट कर दिया, फिर इसको इंसर्ट करा, तो ये ऐसा बन जाएगा खुद ही, वन से लेकर टू, थ्री से लेकर फाइव, फिर फोर, सिक्स, एट, ट्वेल्व। तो मतलब ये फर्स्ट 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 जो होगा ना, फर्स्ट एलिमेंट, उसके अकॉर्डिंग अपने आप ही सॉर्टेड ऑर्डर में इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो फोर कॉमा एट कहाँ आ जाएगा, फोर कॉमा एट आ जाएगा इधर, क्योंकि वो थ्री से बड़ा है और सिक्स से छोटा है, ठीक है। तो ये आ गया, ये हमने इंसर्ट कर दिया इसको। अब क्या करना है हमको, अब हमको ये जो ओवरलैपिंग इंटरवल्स हैं उनको मर्ज करना है, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक नया सेट बना लेंगे जो कि हमारा होगा आंसर, इसमें हमारा फाइनल आंसर स्टोर होगा, ठीक है। Pair int comma int S one. तो सबसे पहले हम एस वन में क्या डाल देंगे, फर्स्ट एलिमेंट डाल देंगे, ठीक है, वन कॉमा टू डाल दिया एस वन में। अब हम क्या करेंगे, अब हम इस एस में इटरेशन चालू करेंगे यहाँ से, ठीक है, और चेक करेंगे कि क्या ये थ्री कॉमा फाइव, इसका थ्री कॉमा फाइव का इस वाले का स्टार्टिंग एलिमेंट और इसमें जो डल चुका है उसका जो लास्ट एलिमेंट है ना, उसका जो लास्ट एलिमेंट है उसका हमारा एंड, ठीक है, जो लास्ट एंड, ठीक है, और ये जो हम जिस आई पे हैं उसका स्टार्ट, ठीक है। अगर ये जो है बड़ा है, ये जो है बड़ा है इससे, तो तो हम क्या कर देंगे, इसको सिंपली इंसर्ट कर देंगे आई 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 एथ एलिमेंट को इसमें एस वन में, ठीक है। तो हमने इसको इंसर्ट कर दिया अगर ये बड़ा है तो, ठीक है, अगर बड़ा है तो हम इसको इंसर्ट कर देंगे। तो अब ये ये बन गया लास्ट, ठीक है। अब हम इसको किससे कंपेयर करेंगे, इससे, तो इसका लास्ट का एंड, लास्ट का एंड क्या है, फाइव है अब, तो फाइव और ये क्या है फोर, आई का स्टार्ट क्या है फोर, तो अब ये क्या है, ये बड़ा है, ठीक है, ये बड़ा है, इसका मतलब क्या है, हम ये मर्ज होंगे, हम इस आई पे हैं तो ये मर्ज होंगे। तो अब इसको हम कहाँ मर्ज मर्ज करेंगे, ये थ्री कॉमा फाइव हो गया और ये फोर कॉमा एट हो गया। तो इसको, इसमें एक और चीज़ देखनी पड़ेगी, इसके साथ हम क्या चेक करेंगे कि हमारा इसका जो एंड है, इसका जो एंड है, आई का जो एंड है, ठीक है, वो बड़ा है जो लास्ट है उसके एंड से, ठीक है, ये बड़ा भी तो होना चाहिए इससे, ठीक है, ये बड़ा होगा इससे। अगर ये मान लो छोटा हुआ इससे, जैसे ये हो गया फाइव ही हो गया, इससे छोटा हुआ, इससे छोटा या फिर इसके इक्वल हो गया, ठीक है, तो तो ये इंसर्ट नहीं करेंगे हम, ये इंसर्ट करेंगे ही नहीं। ये अगर फोर भी हुआ, फोर कॉमा फोर हुआ, तब भी इसको इंसर्ट नहीं करेंगे नए वाले को। हम कब इंसर्ट करेंगे, जब ये फोर कॉमा एट होगा, मतलब हमारा ये जो आई का जो लास्ट एंड एलिमेंट है वो बड़ा होगा हमारा लास्ट के एंड से, आई का जो एंड है वो हमारा बड़ा होगा लास्ट के एंड से। और ये ये कंडीशन तो होनी चाहिए कि लास्ट का जो एंड है वो बड़ा होगा हमारे आई के स्टार्ट से। तो हम किसको इंसर्ट करेंगे, एस वन में हम किसको इंसर्ट करेंगे, हम करेंगे इसके स्टार्ट को, लास्ट के स्टार्ट को, कॉमा आई के आई के एंड को, ठीक है, इसको इंसर्ट करेंगे हम और इसको रिमूव कर देंगे अब, है ना। इस इस इसको इंसर्ट करने से पहले हम इसको रिमूव कर देंगे एस वन से, ठीक है, एस वन से रिमूव कर देंगे इस लास्ट एलिमेंट को, रिमूव लास्ट एलिमेंट, ठीक है, S one dot remove last, और ये इंसर्ट कर देंगे हम, ठीक है। तो ये दो कंडीशन हो गई इफ़ कंडीशन, अगर ये लास्ट का एंड हमारा छोटा है तब तो हम सिंपली इंसर्ट कर देंगे आई आई एलिमेंट को, और अगर लास्ट एलिमेंट बड़ा है हमारा आई के स्टार्ट से एंड क्या है, लास्ट लास्ट का एलिमेंट छोटा है हमारे आई के एंड से, तो हम इसको एस वन को रिमूव कर देंगे लास्ट एलिमेंट को और इंसर्ट कर देंगे last dot start comma I dot end, ठीक है। तो इसको ड्राई रन करते हैं अब। तो हमने क्या इंसर्ट कर दिया इसमें थ्री कॉमा एट, ठीक है। अब हम सिक्स सिक्स कॉमा सेवन पे गए, सिक्स कॉमा सेवन, तो अभी हमारा थ्री कॉमा एट है और ये हो गया सिक्स कॉमा सेवन। तो इसका एंड इसका एंड क्या बड़ा है हमारे स्टार्टिंग से? हाँ है, ठीक है है। बट क्या हमारा इसका एंड इसका एंड सेवन क्या बड़ा है हमारे इसके एंड से? नहीं है। तो इसका मतलब क्या है, हमको कुछ नहीं करना, ये पहले से ही मर्ज हो चुका है, तो इसको हम लीव कर देंगे, छोड़ देंगे इसको, ठीक है। तो सिक्स कॉमा सेवन को हमने छोड़ दिया। अब हम गए एट कॉमा टेन पे, एट कॉमा टेन, ये थ्री कॉमा एट हो गया और ये एट कॉमा टेन हो गया। क्या इसका जो एंड है क्या वो बड़ा है हमारे इसके स्टार्ट से? ठीक है, तो ये इक्वल भी चलेगा ना, ये इक्वल भी चलेगा, तो हाँ है, इक्वल भी है या फिर बड़ा भी है, ठीक है। तो और क्या हमारा इसका इसका जो एंड है, आई एलिमेंट का जो एंड है, क्या वो बड़ा है हमारे इसके स्टार्ट से, इसके एंड से? हाँ है। तो इसका मतलब क्या है, हमको नया नया इंसर्ट करना पड़ेगा। तो हम इसको रिमूव करेंगे, इसको रिमूव कर देंगे और हम क्या इंसर्ट कर देंगे, लास्ट का स्टार्ट, लास्ट का स्टार्ट, लास्ट का स्टार्ट ये हो गया। इसको हम रिमूव करने से पहले क्या करेंगे, लास्ट को, लास्ट का स्टार्ट स्टोर करा लेंगे, ठीक है ना, लास्ट का स्टार्ट स्टोर करा लेंगे। और फिर हम इसमें आई का एंड, आई का एंड हो गया टेन, तो ये हम पुश कर देंगे, इंसर्ट कर देंगे, ठीक है। अब ये क्या हो गया, थ्री कॉमा टेन इंसर्ट हो गया, तो थ्री कॉमा टेन इंसर्ट हो गया। अब हम किस पे जाएंगे, ट्वेल्व कॉमा सिक्सटीन पे। हमारा लास्ट क्या है, ये है, तो थ्री कॉमा टेन और ट्वेल्व कॉमा सिक्सटीन, तो क्या इसका जो एंड है, लास्ट का जो एंड है, क्या वो बड़ा है हमारे ट्वेल्व के स्टार्ट से? नहीं है, तो हम इसको सिंपली इंसर्ट कर देंगे, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व कॉमा सिक्सटीन, ठीक है। ठीक है, तो तो इसका कोड पे आ जाते हैं अब। तो मैंने क्या करा, पहले एक सेट ले लिया पेयर इंट कॉमा इंट, उसमें मैंने ये सारे एलिमेंट्स को स्टोर करा लिया, फिर वापस से ये न्यू इंटरवल वाला को भी इंसर्ट करा दिया। तो इससे क्या हुआ, अपने आप ही ये ऑर्डर्ड फोर कॉमा एट ने अपनी जगह ले ली, ठीक है।
फिर हम क्या कर रहे हैं, इस वाले ए, आ, क्या बोलते हैं, अगर वो इटरेशन हमारा एस डॉट बिगिन नहीं है तो हम सबसे पहले तो क्या करेंगे, पहले एलिमेंट को डाल देंगे, ठीक है। यहाँ पे जैसा हमने मैंने बताया था पहले एलिमेंट को डाल देंगे, ठीक है। पहले एलिमेंट को हमने एस वन में डाल दिया, यहाँ पे डाल दिया मैंने, ठीक है। अगर वो इटरेशन हमारा एस डॉट बिगिन नहीं है तो पहले इंसर्ट कर दिया, ठीक है। फिर क्या कर रहे हैं हम, फिर हम ये दो चीज़ें फॉलो कर रहे हैं, दो चीज़ें, ठीक है। अगर हमारा ये स्टार्ट लास्ट का एंड अगर छोटा है आई के स्टार्ट से, ठीक है, आई का स्टार्ट ये आई हो गया, इसके स्टार्ट से इसका मतलब फर्स्ट एलिमेंट जो है वो हमारा बड़ा है ये लास्ट के एंड से, ठीक है, ये लास्ट के एंड से बड़ा है आई का स्टार्ट, आई का स्टार्ट बड़ा है, तो हम क्या कर देंगे, सिंपली इंसर्ट कर देंगे, ठीक है। और नहीं तो हम क्या करेंगे, अगर हमारा आई का जो फर्स्ट स्टार्ट एलिमेंट है वो छोटा है ये लास्ट एलिमेंट, लास्ट एलिमेंट कैसे देखते हैं, एस वन, एस वन में जो इंसर्ट हो गया है उसका आर डॉट बिगेन, ये होता है लास्ट एलिमेंट, ठीक है। जो एस वन में इंसर्ट हो चुका है उसका लास्ट एलिमेंट, लास्ट एलिमेंट ऐसे निकालते हैं हम, S one dot R dot begin, मतलब रिवर्स से पीछे से पहला एलिमेंट, ठीक है। अगर वो ये लास्ट का एंड, हमारा लास्ट का एंड क्या है, बड़ा है, लास्ट का एंड क्या है, बड़ा है हमारे आई के स्टार्ट से, या फिर इक्वल है। एंड क्या है हमारा, आई का जो एंड है, आई का जो एंड है वो बड़ा है हमारा लास्ट के एंड से, आई का जो एंड है, आई का जो एंड है वो हमारा बड़ा है लास्ट के एंड से। तो हम क्या करेंगे, हम एक तो पहले हमने ये लास्ट का लास्ट का जो फर्स्ट एलिमेंट है या फिर जो स्टार्ट एलिमेंट है वो निकाल लिया, फिर हमने उसको डिलीट मार दिया, ठीक है। एस वन ई एस से हमने लास्ट एलिमेंट को डिलीट मार सकते हैं, इससे इससे हमने क्या करा, इटरेशन निकाल दिया, S one dot end minus minus करके हम क्या करते हैं ना, जो लास्ट एलिमेंट होता है ना उसका इटरे, उसका इटरेटर निकाल देते हैं, उसको हमने रिमूव कर दिया एस वन से और हमने इंसर्ट कर दिया ये, ठीक है। तो ये हमने इंसर्ट कर दिया, ठीक है। और हम क्या कर रहे हैं एंड में, अब हमारे एस में क्या है, हमारे सारे एलिमेंट्स हैं, अब हम उनको क्या करेंगे, आंसर वेक्टर में पुश करके आंसर को रिटर्न कर देंगे, ठीक है। So that's it for this question, hope you like it, please subscribe. तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कितनी हो जाएगी, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हमारी हो जाती है सेट में इंसर्ट करने की लॉग एन, ठीक है। तो हम हर एलिमेंट को इंसर्ट कर रहे हैं तो एन लॉग एन हो जाएगी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी।
सेट में इंसर्ट करने की, ठीक है। तो ओवरऑल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी हो जाएगी एन लॉग एन। इसको तुम वैसे वेक्टर से भी कर सकते हो, ठीक है। मैंने सेट समझाने के लिए भी ये बताया कि भाई लास्ट एलिमेंट हम कैसे निकालते हैं, आर डॉट बिगिन से। और अगर हमको लास्ट एलिमेंट का इटरेटर चाहिए तो वो लास्ट डॉट ये ये नहीं होगा, ठीक है, एस डॉट एंड नहीं होगा, S dot end minus minus होगा। ये होता है लास्ट लास्ट एलिमेंट का इटरेटर, ठीक है। So that's it for this question, thanks.